हेलो एवरीबन वेलकम टो आर्ट चैनल इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा आर्ट के विषय हिंदी का ग्रह कारे जो की दिना 11 जनवरी 2022 को दिया गया है इस ग्रह कारे में आपको पार्ट ये दिया गया है क्या निराश हुआ जाए तो इसी पार्ट से रिलेट हम कुछ को दिया है तो चलिए फटा फट से स्टार्ट करते हैं प्रेशन संग्या एक है जिस समस्पद में दौनों संग्या पत् प्रदान होते हैं कहलाता है बहु ब्रीही संस, द्वेंद शाज, द्वेंदू संस, त्वीकु संस, अववई भाव संस तो यहां आंसर लिखेंगे, दौनों संग्यापत प्रधान होते हैं, वह कौन सा समास होता है, द्वेंदो समास होता है, क्योंकि यहां दौनों ही शब्द महत्वपुन होते हैं, जैसे माता पिता, माता और पिता, राम शाम, राम और शाम, सीता गीता, सीता और गीता, तो यह नहां दौनों ही पद प्रधान है, तो ये कौन सा समास है, द्वेंदो समास. समास का क्या तात पर रहे है, आंसर लिखेंगे, जब दो या दो से अधिक शब्दों की विभक्ति चिन हटा कर, उनके मेल से एक नया शब्द बनता है, तो इस मेल या सहियों की क्रिया को समास कहते हैं. प्रश्र संक्या तीन है, दिये गए वाक्याश का समासिक पद बनाईए, यहां आपको वाक्याश दे रखे हैं, इनके हमें समासिक पद बनाने हैं. रसोई का घर, अर्था रसोई घर, रसोई घर को जब हम विभाजित करेंगे, समास विग्रे करेंगे, तो क्या होगा रसोई का घर? नेक्स खे है ध्यान में मगन अर्था ध्यान मगन सेना का नायक सेना नायक यहां का में का यह सबी क्या है योजक चिन है ठीक है तो यहां जो करता ने कर्म को करन से संप्रदान के लिए है यहां यह यूज हुआ है जो कारक है आपका प्रश्ण संख्या 4 है समास कितने प्रकार के होते हैं नाम लिखिए समास 6 प्रकार के होते हैं तक पुरूष समास अविभाव समास कमधारे समास द्विगू समास द्वंद समास और बहुब्री समास और लास्ट कोशिन है निम्नी शब्दों का समास विग्रे करके लिखी है, आपको कुछ शब्द दिये गए हैं, जिनके आपको समास विग्रे करने हैं, जैसे राम, लक्षमन, यहाँ योजक चिन लगा हुआ है, तो आप पैचान लिजे कि यह कौन से समास का एक्जामपल है, द्वान समास का राजा, रंग, राजा और रंग, सुख, दुख, सुख और दुख, चारो ही जो एक्जामपल हैं, आपकी द्वान समास के एक्जामपल है, तो इस तरह से यह था आपका आज का ग्रह कारे, इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपर्टन ग्रह कारे, और भी बटन जानकर ये दिखते रहेंगे तो जुड़े रहेंगे हमारी चैनल के साथ वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद